बंगाल को तो मेट्रो की सौगात मिल नहीं वाली है लेकिन इसी दोरान पीए मोदी आगरा मेट्रो रेल पर योजना का वर्चुली लोकारपन भी करेंगे और इस मौके पर सीम योगी ताज महल मेट्रो स्टेशन से आगरा मेट्रो को हरी जंडी दिखाएंगे सीम योगी ताज महल से ताज इस गेट मेट्रो स्टेशन तक का सफर करेंगे ताज महल का दीदार करेंगे आगरा मेट्रो रेल प्रोजेक्ट सीम योगी की महत्तुकांची पर योजनाओं में से एक है और बात शाजान श्रेक की करेंगे क्योंकि शाजान श्रेक की कच्टिडीले ने पहुची सीबी आई की टीम खाली आथ लोटी है CID ने सुप्रीम कोट में अपील का हवाला देकर शाजान श्रेक को सीबी आई के हवाले से करने से इंकार कर दिया ये बड़ी खबर आप देख रहे हैं आपको बता दे कि कल सीबी आई की टीम साड़े चार बजे पहुच जाती है कि शाजान श्रेक की कच्टिडी ले लेंगे लेकिन CID ने इंकार कर दिया हाला कि सुप्रीम कोट का दर्वाजा कटकट आए गया लेकिन सुप्रीम कोट ने इसे खारिच कर दिया लेकिन किस तरीके से हाई कोट जो बार-बार कह रहा है कि पक्ष पात्पूर्ण रवाईया आखिर राजे सरकार क्यों कर रही है क्या दिक्कत है कि CID CBI को शाजांशेक को सौप दे ताकि पूट साज की रा सके और इदर लालू रादर के पीएम मोदी पर परिवार को लेकर दिये विवारस्पत बयान के बाद पूरा देश मोदी के समर्थन में उतरता है नजर आया पीएम मोदी के लोगसवाशेत्र वारनसी में समर्थकों ने अपने घरों के बाहर मोदी का परिवार वाले पोस्टर लगाए हैं यह बड़ी खबर आप देख रहे हैं किस तरीके से लालू यादव ने प्रधान मोदी मोदी पर परिवार को लेकर निचाना साथा विवादस पत बयान दिया जिसके बाद वारनसी जो पीएम मोदी का संसद्य शेत्र है तीसरी बार पीएम मोदी यहीं से मैदान में उतर रहे है वहाँ देखिए किस तरीके से घर के बाहर हम हैं मोदी का परिवार के यह पोस्टर चस पाए गए है लाजस्तान की बाद जहां सब इंस्पेक्टर भरती परेक्षर पेपर लीक मामले में बड़ा परदा फाश हुआ है एस ओ जी के एडी जी वीके सिंग ने पेपर लीक में चौदा लोगों के शामिल होने की बात कई साथी आरोपियों पर सक्ट से सक्ट कारवाई करने की जानकारी दी गई है ये बड़ी कबर आप देख रहे है राजिस्थान में सब इंस्पेक्टर भरती परेक्षर पेपर लीक होता है इसमें परदा फाश करते हुए ये बताया गया कि एस ओ जी के एडी जी पे वीके सिंग ने पेपर लीक में साद्वी प्रग्या के तेवर पहले जैसे रज़र आये क्योंकि उन्होंने सिह rue में एक स्कूल के सामने मनी शाराव की दुकान का ताला तोड़ दीया पर देख रहात분el Boss 거래 फाव शीकान थे उसमक्ति पुलिस के लाग समझाने के बावजूद साधवी प्रग्या अडी रही और शराब की दुकान का ताला तोड़ दिया यही नहीं उन्होंने दुकान में मौझूद छराब को बहाने का फर्मान भी सुना दिया क्योंकि सादवी प्रग्या के मताबिक शराब की दुकान की वज़े से उसके सामने बने स्कूल की चात्राएं परिशान थी उन्हीं चात्राओं ने सादवी प्रग्या से शिकायत की थी इसके बाद उन्होंने कड़ा कदम उठाया और सिहोर पहुंचकर पुलिस वालों और प्रशासन के लोगों को लतार लगा दि बोपाल में बीजेपी की सांसद सादवी प्रग्या ने आरोप लगाया कि शराब की दुकान अवैद थी और एक बीजेपी विधायक की थी ये आरोप लगाते हुए उन्होंने अपनी पार्टी के विधायक के खिलाब मुर्चा खोल दिया सादवी प्रग्या के ये तेवर ऐसे समय में नजर आए जब भुपाल से उनका लोगसभा चुनाव का टिकेट कट चुका है दोजार उन्नीस में उन्होंने कॉंग्रेस के दिगवजे सिंग को बड़े अंतर से हराया था लेकिन संसद में गोडसे से जुड़े उनके एक बयान के बाद खुब विवाद हुआ था और खुद प्रथान मंतरी ने सादवी प्रग्या के बयान पर नाराजगी जताई थी उतर गुरुग्राम में माउथ फ्रेशनर की जगा ड्राइ आइस खाने से बीमार पड़े लोगों को अस्पताल से चुट्टी मिल गई एक रोज पहले उस रेस्टांट में माउथ फ्रेशनर की जगा ड्राइ आइस दिये जाने की वज़े से पांच लोग खुण की उल्टी करने लगे थे प्रधान मंतरी नरेंदर मोदी साथ मार्च को जम्मू कश्मीर की राजधानी श्रीनगर में एक बड़ी रैली करेंगे ये रैली बक्षी स्टेडियम में होगी जहां करीब दो लाग लोग शामिल होंगे इसके साथी प्रधान मंतरी कई योजनाओं का भी लोकारपन करेंगे जहारखन के दुमका में योरप के देश स्पेन की महिला के गैंग्रेव के मामले में पुलिस ने पांच और आरोपियों को गिरफतार करने का दावा किया इस मामले में पहले ही तीन आरोपियों को गिरफतार किया जा चुका है इस बीच मंद्यप्रदेश के शाजापूर पहुंचे राहूल गांधी ने राम पर ऐसा बयान दिया कि उनका विरोध चुरू हो गया राहूल गांधी की भारत जोड़ो निया यात्रा मद्यप्रदेश में इसी दौरान उन्होंने राम पर बयान दिया और बखेडा कड़ा हो गया उन्होंने शाजापूर में एक रोड शो के दौरान ये टिपड़ी की और बयान देने के कुछी देर बाद उनका विरोध हुआ राहूल की गाड़ी जब सड़क से गुजरी तो उसी समय दूसरी तरफ खड़े कुछ लोगोंने जैश्री राम के नारे लगाए नारे बाजी के बीच राहूल ने इन लोगों से हाथ भी मिलाया लेकिन जैश्री राम के नारे लगते रहे इससे पहले राहूल जब अपनी गाड़ी पर बैठे थे तो इन लोगोंने प्रधान मंत्री के नाम के नारे भी लगाए PM के नाम के नारे सुनकर राहूल गांधी अपनी गाड़ी से उत्रे और इन लोगों से मिलने पहुँच गए इन लोगों से मिलने के बाद राहूल वापस अपनी गाड़ी में गए इस दोरान लगातार नारे लगते रहे लोगों ने राहूल के सामने बार बार जैश्री राम के नारे लगाए नारे बाजी के बीच गारी में बैठे राहूल ने इन लोगों को फ्लाइंग किस दी और थम्स अब किया लेकिन जब तक राहूल गांधी वहां रहे सडक के दूसरी तरफ खड़े लोग जैश्री राम के नारे लगाती रहे MP के शाजापुर में अपने रोडशो में राहूल गांधी ने प्रधान मंत्री पर निशाना साथा और राम पर कुछ ऐसा बोल दिया कि सियासी पारा चड़ गया राहूल ने जैसे ही ये बयान दिया वो बीजेपी के निशाने पर आ गए इसे पहले राहूल गांधी ने वारा नसी के दौरे पर यूपी के युवाउं से जड़ा बयान दिया था उसके बाद बीजेपी ने खूब आलोच ना की थी और इस बार उन्होंने राम के नारे से जड़ा बयान दे दिया और इसके कुछी देर बाद उन्हें लोगों के विरोध का सामना करना पड़ा उधर मद्रप्रदेश के चिंदवाड़ा में लगे कमलनाथ के पोस्टर चर्चा में आ गए क्योंकि इन पोस्टरों में कमलनाथ को मद्रप्रदेश का भावी मुख्यमंत्री बताया गया चिंदवाडा में ये पोस्टर ऐसे समय में लगाए गए जब राहुल गांधी की भारत जोडो नया यात्रा मद्धिप्रदेश में है और इसी दोरान चिंदवाडा में लगे कमलनाथ और नकुलनाथ के पोस्टर चर्चा में आ गए पोस्टर में नगुलनाथ की तस्वीर के नीचे तो चिंदवाडा सांसद लिखा दिखा लेकिन कमलनाथ की तस्वीर के नीचे भावी मुख्यमंत्री लिखा नजर आया और इसलिए इन पोस्टरों ने लोगों का ध्यान खीचा झालो जोगों की तस्वीर कर दिखा दिए मुझा इन वावी प्यान खीचे ने ने दिखा विखा लिए झालो जैडरों की तस्वीर के जाने मुझावे ने मुझा उनिए रगललाष जिए यजड़ें उनिए का दिखा रभलाषण है झाल झाल